हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल learn technical में। फिर से दोस्तों लेके आया हूँ नई जॉब की इंफॉर्मेशन। रिक्रूटमेंट आ रही है KELTRON की तरफ से, Kerala State Electronics Development Corporation Limited की तरफ से। लेकिन लोकेशन जो है वो अक्रॉस इंडिया रहेगी। अक्रॉस इंडिया कैंडिडेट इसमें आवेदन कर सकते हैं। आप इंडिया की किसी भी स्टेट, किसी भी जगह से आते हैं तो यहाँ पे आप अप्लाई कर सकते हैं 25/11/2020 से पहले पहले, यानी कि 25 नवंबर जो है लास्ट डेट है। इससे पहले पहले आपको ऑनलाइन मोड से आवेदन करना है। आज इसका नोटिफिकेशन जो है ऑफिशियल जारी करा गया, जिसमें काफ़ी सारी डिटेल हम लोगों को बता दी गई है, लेकिन उसको जो है हम लोग एक तरह का शॉर्ट नोटिस कह सकते हैं। जैसे कोई डिटेल में नोटिफिकेशन आएगा तो आप तक जानकारी मैं जो है पहुंचाने की पूरी कोशिश करूंगा। फिलहाल बहुत कुछ जो है वो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया बता दिया गया है, आप जरूर जो है वो नोटिफिकेशन रीड कर सकते हैं। लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया। बाकी वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक देखिए, सारी चीज़ें आपको समझ में आ जाएगी। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आने वाली Job Update आपको टाइम पे मिल जाए। तो देखते हैं दोस्तों नोटिफिकेशन में जो है वो क्या-क्या लिखा गया है। यहाँ पे दोस्तों सबसे पहले बात करें तो बहुत सारी रिक्रूटमेंट ऐसी है जिसमें एक्सपीरियंस मांगा गया है, लेकिन हम लोग उन्हीं रिक्रूटमेंट के बारे में बात करेंगे जिसमें बिल्कुल एक्सपीरियंस नहीं मांगा गया है। सबसे पहली रिक्रूटमेंट है जिसमें एक्सपीरियंस बिल्कुल नहीं मांगा गया और यही मात्र रिक्रूटमेंट है जिसमें 50 टोटल नंबर ऑफ वैकेंसीज है, जिसके बारे में हम लोग बात करने वाले हैं। इंजीनियर ट्रेनिंग की रिक्रूटमेंट है, BE BTech electronics, electronics and communication, applied electronics and instrumentation, mechanical वाले इलेक्ट्रिकल, सीएस और बीएससी अगर आपने फिजिक्स, मैथ, इलेक्ट्रॉनिक्स साथ में पोस्ट ग्रेजुएशन डिग्री कर रखी है इलेक्ट्रॉनिक्स में, सीएस में, अप्लाइड इलेक्ट्रॉनिक्स में 60% मार्क्स के साथ, तो आप अप्लाई कर सकते हैं। यानी कि बीई बीटेक वाले भी अप्लाई कर सकते हैं, बीएससी साथ में पोस्ट ग्रेजुएशन अगर आपने करी हुई है, डिग्री करी हुई है रिलेटेड फील्ड में, आप एलिजिबल हैं, अप्लाई कर सकते हैं। 60% कम से कम आपके मार्क्स होने चाहिए। यहाँ पे दोस्तों एक तरह का पहले जो है वो एक तरह का ट्रेनिंग पीरियड रहेगा जिसके दौरान आपको 15,500 पर मंथ स्टाइपेंड देंगे वो। जैसे ही वो ट्रेनिंग कंप्लीट आप कर जाएंगे उसके बाद आपको रेगुलर पे मिलना शुरू हो जाएगी, जो कि 40,000 के आसपास जो है आपको मिल सकती है। 35 साल मैक्सिमम एज लिमिट रखी गई है, आपकी एज 18 से लेकर 35 साल के बीच में होनी चाहिए। बाकी एज रिलैक्सेशन के बारे में मैंने फिलहाल रीड नहीं कराए, लेकिन एप्लीकेशन फीस में रिलैक्सेशन वो दे रहे हैं तो एज में भी आपको रिलैक्सेशन जो है वो ज़रूर मिलेगा। उसके अलावा दोस्तों बात करें लास्ट डेट की तो 25/11/2020 जो है वो लास्ट डेट है और आपकी क्वालिफिकेशन हो चाहे वर्क एक्सपीरियंस हो 25/11/2020 तक जो है वो कंप्लीट हो जाना चाहिए। बाकी अगर आप 25/11/2020 तक आपका रिजल्ट वगैरह डिक्लेयर नहीं होता है, आपका क्वालिफिकेशन कंप्लीट नहीं होती, तो आप एलिजिबल नहीं है, अप्लाई नहीं कर सकते हैं। जो लोग शॉर्ट लिस्टेड होंगे, सभी लोगों का तो वो जो है वो इंटरव्यूज़ वगैरह जो है वो नहीं ले पाएंगे, जो लोग शॉर्टलिस्टेड होंगे उनको ग्रुप डिस्कशन इंटरव्यू के माध्यम से उनकी सिलेक्शन हो सकती है, लेकिन अगर उनके पास जो है वो ज़्यादा एप्लीकेशंस चली जा सकती हैं तो फिर उसके बाद रिटन टेस्ट भी हो सकता है। बाकी ये सारी चीज़ें उनके अपने हाथ में है। बाकी रिटन टेस्ट का क्या सिलेबस वगैरह रहने वाला है उसकी जानकारी यहाँ पे नहीं दी गई है। बाकी अगर आप लेट हो जाते हैं अप्लाई करने में तो वो रिस्पॉन्सिबल नहीं है, आपकी एप्लीकेशन फ़ीस जो है वो वापस नहीं करी जाएगी क्योंकि नॉन रिफंडेबल होती है। एप्लीकेशन फ़ीस पाँच सौ रुपये की रखी गई है जनरल ओबीसी के लिए। बाकी अगर आप आते हैं एससी एसटी कैंडिडेट तो आपको बिना फीस के आवेदन करना है, किसी भी तरह की फीस देने की ज़रूरत नहीं है। तो ये सारी चीज़ें दोस्तों नोटिफिकेशन में लिखी गई हैं। अगर आपको लगता है कि आप एलिजिबल हैं, आप इसके लिए आवेदन कर सकते हैं, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। लेकिन जब आप अप्लाई करने जाएंगे तो वहाँ पे आपको सिर्फ एडवर्टाइजमेंट का लिंक दिखेगा, दूसरा लिंक नहीं दिखेगा। नोटिफिकेशन में भी वैसे उन्होंने लिंक दे रखा है। बाकी आप आज का वेट कर लीजिए, कल आप जाके अप्लाई कर सकते हैं। कल मुझे लगता है कि सारे लिंक जो है वो ओपन हो जाएंगे और आप अप्लाई कर पाएंगे, क्योंकि स्टार्टिंग डेट यहाँ पे नहीं बताई गई है। So thank you very much दोस्तों इस वीडियो को देखने के लिए। यही था आज की इस वीडियो में और आशा करता हूँ कि आपको वीडियो पसंद आई होगी, समझ आई होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। मिलेंगे ऐसी किसी नई Job Update के साथ, तब तक आप अपना ख्याल रखिए।